उत्तर वैदिक कालीन और पुराणों में वर्णित अती विख्यात स्थानेश्वर मंदिर के निगट सरस्वती के तठ पर स्थित कालेश्वर तीर्थ वे मंदिर आदी एवं प्राचीन है शास्तरों एवं पुराणों के अनुसार महाकाल उज्जैन के जोतिरलिंग मंदिर के बाद इस स्वयंबू कालेश और महादेव की माननता है यह दुनिया का एक मात्र ऐसा शिव मंदिर है जहां शिव के साथ नंदी विराजमान नहीं है ऐसी माननता है कि महापरतापी रावण अपने उडन खटोले में जब यहां से बुझरा तो उसका उडन खटोला डग मगा गया नीचे उतर कर महापरतापी रावण ने देखा कि इस्थान पर एक तीर्थ है रावण ने इस तीर्थ में सनान किया और तपस्या पर बैठ गया घोर तपस्या के बाद अकाश वानी हुई और भगवान शिव ने परसन होकर रावण आशिरवाद मांगने को कहा मान्यता है कि रावण ने कहा कि जब आप मुझे आशिरवाद दें तो उस आशिरवाद का कोई शाक्षी नहीं होना चाहिए जिस पर भगवान शिव नंदी को छोड़ कर महापरतापी रावण को दर्शन देने के लिए इस स्थान पर प्रकट हुए और आशिरवाद मांगने को कहा मानिता अनुसार रावण ने काल पर वीजय का आशिरवाद मांगा था भगवान शिव ने रावण को काल पर वीजय का आशिरवाद इसी स्थान पर दिया था इस प्रकार रावन को आशिरवाद देते समय भगवान शीव के साथ नंदी नहीं थे। भगवान शीव इसी स्थान पर श्वयंभू रूप से प्रकट हुए और रावन की च्छानुसार नंदी को साथ लेकर नहीं आये। और ये कहा था कि भगवान शंकर जब आप मुझे शिरवाद दे आएं तो उसका कोई साक्षी नहीं होना चाहिए। इसलिए भगवान शीव ने आप परकट होकर रावन को महाकाल पर विजय का शिरवाद दिया और नंदी को छोड़ करके परकट हुए थे। का आशिरवाद मांगा था और ऐसी मानता है कि भगवान शीव नंदी को छोड़ कर परकट हुए। ताजा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास टीवी को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। प्रेस के लिए को जाए झासेट करें। ताजाỏiए झालब नंदी झाल झाल